अगर आपसे कोई wheatstone bridge के डेफिनेशन पूछे तो आप ये डेफिनेशन लिख देना, लेकिन अगर आपको कोई wheatstone bridge के कॉन्सेप्ट पूछे, जो डिराइवेशन है फॉर्मूला की वो पूछे, तो आप क्या करना, इस वीडियो को फॉरवर्ड कर देना, ठीक है। देखो अच्छे से, एक्चुअल में कहानी क्या है, ये जो wheatstone bridge है ये काम क्या करता है, काम इसका ये है कि सपोज एक आपके पास अननोन रेजिस्टेंस है, तो वो रेजिस्टर की वैल्यू आपको नहीं पता, तो उस केस में उसकी वैल्यू आप आराम से एक्यूरेटली निकल सकते हो, ठीक है, प्रोवाइडेड आपके पास तीन रेजिस्टेंस नोन हो, ठीक है। Let's say ये तीनों रेजिस्टेंस की वैल्यूज आपको मालूम है, तो इसकी वैल्यू कितना है वो निकलने दिया, तो आप आराम से निकल सकते हो एक फॉर्मूला यूज करके। फॉर्मूला क्या है, R one by R two is equal to R three divided by R four, ठीक है। अभी क्वेश्चन ये है कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से, तो सिंपल है इसकी डिराइवेशन, तो हम लोग अभी सॉल्व करेंगे, डिराइवेशन को देखेंगे। उसके लिए आपको समझना होगा Kirchhoff's law, ठीक है। तो प्रोबेबली आपको मालूम है Kirchhoff's law, क्योंकि मैंने वीडियो डाल के रखा वहाँ पे ऑलरेडी, ठीक है। Kirchhoff's law के ऊपर क्वेश्चंस भी सॉल्व किया है ना, इन टाइप के खतरनाक क्वेश्चन सॉल्व किया है ना, तो आप लोग देख लेना वहाँ पे, ठीक है। तो जो ये कंडीशन है wheatstone bridge की, ये एक बैलेंस्ड wheatstone bridge की कंडीशन है। तो बेसिकली wheatstone bridge को हम लोग दो भाग में भाग कर सकते हैं, एक है बैलेंस्ड और एक है अनबैलेंस्ड, ठीक है। इसका मीनिंग क्या है, let's say यहाँ पे इस सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियसली Kirchhoff's law अप्लाई करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पहला स्टेप में करंट फ्लो करवाते हैं ना, तो यहाँ पे मैं लिख देते हैं स्टेप वन, ठीक है, स्टेप वन। स्टेप वन में क्या करते हैं हम लोग, करंट ड्रॉ करते हैं, यानी अप्लाई KCL, ठीक है, और इसको हम लिख सकते हैं ड्रॉ करंट, ओके। तो Kirchhoff's law अप्लाई करने के लिए हम लोग पहले KCL apply करते हैं, ठीक है, और एक था ना KVL, ठीक है। तो करंट कैसे ड्रॉ करोगे, ये बैटरी है, बैटरी से ऐसे करंट आ रहे हैं, I current, ठीक है, ये I current जा रहे हैं, है ना। तो इस डायरेक्शन में let's say I one current गया, ठीक है, और इस डायरेक्शन में कितना करंट गया, I माइनस आई वन जाएंगे, है कि नहीं। तो आप इसे आई टू भी बोल सकते हो, ठीक है। पूरा का पूरा I current है, तो I one current इधर गया, I minus I two current इधर गया, ठीक है। फिर यहाँ पे I one current आ रहा है, इस जंक्शन में I one current जाएंगे। तो अगर ये गैल्वेनोमीटर से मतलब करंट फ्लो होंगे, उसको हमने करंट बोल दिया कुछ आई जी करंट, ठीक है। तो I one में से आई जी करंट इधर गया, तो फिर इधर कितना करंट जाएंगे, I one minus I G current जाएंगे, ठीक है, आ रहे समझ में। फिर ये करंट, इतना सा करंट ऐसे जाएंगे, इस जंक्शन में आएंगे, फिर आई जी करंट आ रहे हैं इस जंक्शन में, है कि नहीं। फिर ये करंट प्लस आई जी करंट इस जंक्शन में मीट करेंगे, तो यहाँ से कितना करंट निकलेंगे, I minus I one plus I G current meet करेंगे, ठीक है। तो इस केस में क्या हो रहा है, इस वायर में से ये क्या है, गैल्वेनोमीटर, ठीक है। तो गैल्वेनोमीटर के थ्रू आईजी करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, current through galvanometer is IG. तो इतना सा करंट ऐसे फ्लो हो रहा है, है कि नहीं? तो इस पॉइंट पे मीट करेंगे, इस जंक्शन पे, और ये करंट ऐसे आके यहाँ पे मीट करेंगे। तो यहाँ से कितना करंट निकलेंगे, I one minus I G, ठीक है, फिर इतना सा। तो ऑब्वियसली आप देख पा रहे हो कैलकुलेट करके आई करंट निकलेंगे यहाँ से, ठीक है। देखो आई जी के आगे माइनस है, यहाँ पे आई जी के आगे प्लस है, तो दोनों कैंसिल होंगे। यहाँ पे I one के आगे प्लस है, यहाँ पे I one के आगे माइनस है, ठीक, कैंसिल होंगे। तो ऑब्वियसली I करंट यहाँ से निकलेंगे। क्लियर है? तो ये I करंट आके बैटरी पे एंटर होंगे, ठीक है। तो रूल यही था कि बैटरी से जितना करंट निकलेंगे उतना ही करंट बैटरी पे एंटर होंगे, ठीक है। तो इस केस में हमने क्या पाया कि यहाँ से इस गैल्वेनोमीटर के थ्रू करंट फ्लो हुआ, ठीक है। तो यानी आप बोल सकते हो करंट का फ्लो होते जब हाई पोटेंशियल होंगे और लो पोटेंशियल होंगे, ठीक है। तो ऑलवेज करंट हाई से लो पोटेंशियल फ्लो होंगे, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, यानी यहाँ पे जो पोटेंशियल होंगे उसको मैंने मान लिया सपोज वी ए, इस पॉइंट में पोटेंशियल है उसको मान लिया वी बी, ठीक है। तो ऑब्वियसली करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, इसका मीनिंग ये हुआ कि ये जो वी ए पोटेंशियल है that must be greater than V B, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे हाई पोटेंशियल है और यहाँ पे लो पोटेंशियल है, ठीक है। तो अगर V A greater than V B हुआ, यानी दोनों पोटेंशियल एक दूसरे से इक्वल नहीं है, ठीक है, तो उस केस में ऐसा नहीं है कि यहाँ पे हाई पोटेंशियल होंगे तो यहाँ पे भी हो सकते हैं, लेकिन मतलब मेन पॉइंट ये है कि दोनों पॉइंट्स पे पोटेंशियल इक्वल नहीं है, तो क्या होंगे, करंट फ्लो होंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे हाई पोटेंशियल हुआ, यहाँ पे लो हुआ, तो क्या होंगे, करंट ऐसे फ्लो होंगे, ठीक है। तो बेसिकली अनबैलेंस कब होंगे wheatstone bridge, जब यहाँ पे और यहाँ पे पोटेंशियल इक्वल नहीं होंगे, ठीक है, तब करंट भी फ्लो होंगे, है ना। तो इस केस में करंट आईजी की वैल्यू गैल्वेनोमीटर के थ्रू करंट जो होंगे that will be how much, non zero, ठीक है, ठीक है। तो मतलब बेसिकली जीरो के बराबर नहीं होंगे, कुछ करंट मिलेंगे हमें, ठीक है। तो बैलेंस wheatstone bridge की कहानी क्या है, यहाँ पे जो आईजी करंट है वो जीरो होंगे, ठीक है। तो अगर आईजी करंट जीरो होंगे बैलेंस wheatstone bridge में, तो इस पॉइंट में पोटेंशियल जितना होंगे यहाँ पे भी उतना होंगे, तभी तो करंट जीरो होंगे। यानी यहाँ पे जितना पोटेंशियल, यहाँ पे जितना इक्वल पोटेंशियल होंगे, तो करंट इस वायर में से गैल्वेनोमीटर के थ्रू फ्लो नहीं होंगे, ठीक है। क्लियर है कॉन्सेप्ट? ओके। तो अभी ध्यान से देखना, इस केस को हम लोग, ये जो फॉर्मूला है इसको प्रूफ करने के लिए हम लोग लेंगे बैलेंस wheatstone bridge. तो बेसिकली यहाँ पे आईजी का जो वैल्यू होंगे, इस करंट की वैल्यू, उसको हम लोग लिखेंगे जीरो, ठीक है। तो अगर यहाँ पे करंट जीरो होंगे तो हम लोग आईजी को जीरो लिख सकते हैं, तो बेसिकली नहीं लिखने से भी होंगे, है कि नहीं। यहाँ पे भी आईजी नहीं लिखने से भी होंगे। क्लियर है? ओके।
तो अभी ध्यान से देखो, इस सिनारियो में हम लोग Kirchhoff's law यूज करेंगे तभी तो हम निकल पाएंगे जो सही है हमें, है कि नहीं। तो Kirchhoff's law अप्लाई करने के लिए पहला, पहला रूल था ये अप्लाई केसीएल, ये तो हमने कर लिया। तो नेक्स्ट रूल क्या है, स्टेप टू में, स्टेप टू इसमें हमें अप्लाई करना होगा केवीएल, ठीक है। तो केवीएल यानी लूप रूल, यानी हमें लूप ड्रॉ करना होगा, ठीक है, ड्रॉ लूप। तो लूप कैसे ड्रॉ करोगे, तो यहाँ पे दो लूप बनेंगे, है ना। तो यहाँ पे एक हमने लूप ड्रॉ किया, ओके, इस तरह से। तो लूप की डायरेक्शन हमने क्लॉकवाइज लिया, आप कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। तो लूप रूल क्या कहता है कि sum of potential difference, okay, sum of potential difference across the loop, okay, across the loop is equal to how much, zero. तो अक्रॉस द लूप यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस मिलेंगे, यहाँ पे तो जीरो मिलेंगे क्योंकि करंट जीरो है, तो यहाँ पे फिर से पोटेंशियल डिफरेंस मिलेंगे। तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस कितना होंगे, जीरो। तो पोटेंशियल डिफरेंस यहाँ पे कितना मिलेंगे इस रेजिस्टेंस में, ओके। पोटेंशियल डिफरेंस की निकलने के लिए जो फॉर्मूला था वो क्या था, V is equal to I R, Ohm's law, है ना। तो ऐसे लिख सकते हो। तो V is equal to I की जगह पे यहाँ पे क्या लिखोगे, इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है, I one करंट, तो I की जगह पे I one लिखोगे, इसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू कितना है, आर वन, ठीक है। तो पोटेंशियल इसमें कितना है, I one are one, तो यहाँ पे आप लिखोगे I one are one. अभी नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, इस रेजिस्टेंस में कितना पोटेंशियल होंगे उसको निकलना है। तो ऑब्वियसली यही फॉर्मूला है। तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना होंगे, V is equal to current कितना है यहाँ पे, I minus I one है कि नहीं, I minus I one. ये सब चीज़ें ईजी है, ठीक है। यहाँ पे आर थ्री लिख दोगे तो I R formula, तो आर की जगह पे आर थ्री लिख दिया, ठीक है। तो इतना है कहानी। फिर आप लिखोगे यहाँ पे potential that is I minus I one into R three is equal to zero लिख दोगे, ठीक है। इस लूप के अक्रॉस और पोटेंशियल है ही नहीं, ठीक है, दो ही है। तो देखो यहाँ पे प्लस होंगे या माइनस होंगे, यहाँ पे प्लस होंगे या माइनस होंगे, उसको फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करोगे, उसके लिए देखो करंट किस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, तो यानी ये जो पॉइंट होंगे इसको हाई पोटेंशियल कह सकते हो, क्योंकि हाई से ही लो करंट फ्लो होंगे, है ना। तो इसको आप बोलोगे लो। तो आपकी लूप की डायरेक्शन ये है, आप ऐसे जा रहे हो तो ये पॉइंट आपको पहले मिलेंगे, है कि नहीं। तो बिकॉज ऑफ दैट इस पॉइंट को आप बोलोगे इनिशियल पॉइंट और इसको बोलोगे फाइनल पॉइंट, क्योंकि ये पॉइंट बाद में मिला, है ना। तो पोटेंशियल डिफरेंस लेने के लिए, यानी कोई भी डिफरेंस लेने के लिए आप क्या करते हो, फाइनल से इनिशियल को माइनस करते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप अगर फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो आपको क्या मिलेगा, फाइनल में पोटेंशियल कितना है, लो है, ठीक है, और इनिशियल में पोटेंशियल हाई है, ठीक है। तो लो से हाई को माइनस करोगे तो आंसर किस में आएंगे, माइनस में आएंगे, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस होंगे उसके आगे यहाँ पे माइनस लिखोगे।
क्लियर है? फिर इसमें क्या होंगे, करंट की डायरेक्शन ये है, है ना, तो इस पॉइंट को आप बोलोगे हाई पोटेंशियल। क्यों? क्योंकि इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है और करंट हाई से लो फ्लो होंगे, तो यहाँ पे इस पॉइंट को बोलोगे लो। तो आप ऐसे आ रहे हो, ऐसे आ रहे हो मतलब ये पॉइंट पहले मिलेंगे, this one is initial point and this is final point. तो आप ऑलवेज फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो फाइनल में है हाई, तो हाई माइनस लो करोगे, तो हाई माइनस लो करोगे तो आपको मिलेंगे पॉजिटिव में, ठीक है। ऑब्वियसली हाई मतलब ज़्यादा, ज़्यादा से कम को माइनस करोगे तो पॉजिटिव में मिलेंगे, ठीक है। High minus low, answer will be in positive, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे पॉजिटिव। फाइन, यहाँ तक इजी है, यस ओके। तो अभी इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लो, इसको उधर लेके जाओ, you can write it as I minus I one, फिर यहाँ पे R three is equal to I one R one लिख दो, ठीक है। ये एक इक्वेशन मिल गया, इसको नंबर वन कह दो। फिर नंबर टू लूप है ना, तो इस लूप में आप क्या करोगे, ये तो आई जी जीरो है, ओके, तो इसमें एक लूप ड्रॉ करोगे। तो सेकेंड लूप में आप क्या करोगे, यहाँ पे पोटेंशियल कितना है कैसे निकालोगे, V is equal to I R है ना, आई की जगह पे कितना लिखोगे, आई वन लिखोगे, फिर आर की जगह पे लिखोगे आर टू, ठीक है। तो यहाँ पे पोटेंशियल कितना होंगे कैसे निकालोगे, V is equal to I R, I की जगह पे क्या लिखोगे इतना सा, तो इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है, आई माइनस आई वन, ठीक है, आई माइनस आई वन। फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना है, आर फोर, ठीक है। तो दोनों रेजिस्टेंस पे जितना पोटेंशियल है उसको निकाल लो, लिख लो, है ना। तो आप लिखोगे आई वन आर टू, फिर यहाँ पे आई माइनस आई वन, फिर यहाँ पे आर फोर लिखोगे, इज इक्वल टू जीरो। तो सिमिलरली यहाँ पे माइनस प्लस कैसे निकालोगे, हम्म बोलो। तो ऑब्वियसली यहाँ पे इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, तो this point is high potential and this is at low potential, वही सेम रूल, ऐसे आ रहे हो आप, तो for you this is the initial point and this is the final point, है कि नहीं। तो फाइनल माइनस इनिशियल करोगे यानी लो माइनस हाई करोगे, ठीक है, लो माइनस हाई करोगे तो you will get in negative. क्यों ऐसा? बिकॉज लो मतलब कम है ना, लेट्स से कुछ फोर मान लेते हैं, हाई मतलब ज़्यादा तो सिक्स मान लेते हैं, तो आंसर किसमें कितना आएंगे, माइनस टू आएंगे, तो बेसिकली आंसर माइनस में आया है ना। तो इसमें जो पोटेंशियल होंगे वो माइनस में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप माइनस लिखोगे, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे पोटेंशियल किसमें आएंगे, करंट ऐसे फ्लो हो रहा है ना, यस, तो इस पॉइंट को आप बोलोगे हाई पोटेंशियल, इसको आप बोलोगे लो पोटेंशियल, ठीक है, क्योंकि करंट हाई से लो फ्लो होंगे, है ना, हाई टू लो। फिर आप ऐसे आ रहे हो, है कि नहीं, ऐसे, और यहाँ पे देखो मैंने दोनों लूप को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिया, तो आपका मर्जी, आप कुछ भी डायरेक्शन में ले सकते हो, इसको क्लॉक, इसको एंटी क्लॉक, ऐसे भी ले सकते हो, तो कुछ भी ले सकते हो, ठीक है।
तो इस डायरेक्शन में ऐसे आप आ रहे हो, लूप की डायरेक्शन ये है, तो for you this point is initial point and this point is final point, ठीक है। तो डिफरेंस लेने के लिए क्या करोगे, फाइनल माइनस इनिशियल करोगे, है कि नहीं। तो फाइनल में पोटेंशियल कितना है, हाई है, माइनस इनिशियल में पोटेंशियल लो है। तो हाई मतलब लेट से कुछ टेन मान लेते हैं, है ना। लो में कितना है, लो मतलब कम ना, तो सेवन मान लिया, तो आंसर कितना आएंगे, प्लस थ्री आएंगे, है कि नहीं। तो बेसिकली आंसर हाई से लो माइनस करोगे तो प्लस में आएंगे, तो यहाँ पे आप लिखोगे प्लस, ओके। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लो, है ना। तो इसको आप लिखोगे आई माइनस आई वन, फिर यहाँ पे R four is equal to I one R two, ऐसे लिख दोगे। इसको आप कहे तो नंबर टू इक्वेशन, ठीक है। तो अभी ध्यान से देखो, इन दोनों इक्वेशंस को अगर हम डिवाइड करें तो हमें क्या मिलेंगे, उसके लिए मिटाना होगा, है ना। तो आप लोग इसको नोट डाउन करके रखो अच्छे से, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करेंगे, ठीक है। बोलना मुझे इजी लगा या टफ लगा, है ना। तो one divide by two, okay, will write I minus I one, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखोगे आर थ्री डिवाइडेड बाय, नीचे क्या लिखोगे, आई माइनस आई वन, फिर आर फोर लिखोगे, ठीक है, इज इक्वल टू इतना डिवाइड बाय इतना, ठीक है। तो आई वन आर फोर है ना, नहीं R one divided by I one R two, okay. तो ऐसे लिखोगे, तो ये कैंसिल होंगे, है कि नहीं, ये आई वन वन कैंसिल होंगे, तो you can write R three by R four is equal to R one by R two, easy है, ठीक है। तो इसको मॉडिफाई करके आप लिख सकते हो R one by R two is equal to R three by R four, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो। तो ये आ गया आपका रिक्वायर्ड फॉर्मूला, ठीक है। तो इस तरह से सॉल्व करना है हमें, है ना। तो इजी है ये सब चीज़ें, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेना, दो तीन बार आराम से हो जाएंगे, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट मेन है, कॉन्सेप्ट को समझ लिया तो आप लोग कुछ क्वेश्चंस जो होंगे वो सब कर पाओगे, है ना। जो कॉम्पिटिटिव लेवल में क्वेश्चंस होंगे वो सब क्वेश्चन खतरनाक होते हैं, है ना। तो कॉन्सेप्ट को बिना समझे करने जाओगे तो वो दिक्कत होंगे, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट समझ लिया आराम से हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो, कंटेंट समझ में आया, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर कर देना, ठीक है। लाइक भी करना, कमेंट करना, ठीक है। Thank you. तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में पोटेंशियोमीटर समझेंगे, ठीक है, और मीटर ब्रिज के कॉन्सेप्ट को समझेंगे, फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, है ना, ठीक है।